तो आज हम करने जा रहे हैं इंड्रवरजा शंद तो इससे पहले हमने काफी सारे चार से पांच शंद अल्रेडी कर लिये हैं वो वाली वीडियोस आपको एंड स्क्रीन पे उपर आई बटन पे और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी आप वहाँ पे जाकर बटन वीडियोस को चैक आूट कर सकते हैं तो सबसे पहली यहां पे क्या है इसकी परिभाषा है जिसमें आपको बता रखा है कि इंड्रवरजा एक संवन शंद हैं तो हमने इससे पहले वारनिक्षंद भी किये हैं और इसी के साथ मने मात्रिक शंद भी किये हैं तो जो इं क्या होता है तगन क्या होता है और गुरू क्या होता है और प्रतेक चरण में 11 11 वर्न होते हैं तो इसमें हमें मात्राओं की गनना नहीं करनी इसमें हमें क्या गरना है वर्नों की गनना करनी है तो उधहरन देख लेते हैं इसकी इसकी उधहरन क्या है मैं राज्य की चाह नहीं करूँगा है जो तुम्हें इष्ट नहीं करूँगा मैं राज्य की चाह नहीं करूँगा है जो तुम्हें इष्ट नहीं करूँगा संतान जो सत्यवती जनेंगी राज्य अधिकारी वही बनेंगी तो इसमें आपको सबसे पहले इसमें क्या बता रखा है कि इसमें 11 वर्न हो कि इसमें हमें सबसे पहने करना है वर्नों की गणना कर लेनी है दूसरा यहां पर जो चीज है वो यह है कि इसमें कितने दो तगन होते हैं, एक जगन होता है और दो गुरू होते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे जो तगन है, दो तगन होते हैं, तो तगन का साइन क्या होता है, यह चीज होती है, डबल एस और आप इसको एक डंडी बोल सकते हैं, डबल एस और डंडी, इसके जग्न का साइन क्या होता है यह भी आप देख सकते हैं और दो गुरु होते हैं अभी हमने क्या देखना है कि हमने वर्णों की गन्ना कर ली हमें एक चेज का पता चल गया कि यह इंद्रवरजा शन है तो अभी जब हम इसकी जो मात्रा है मात्राओं के गन्ना करेंगे तो आप देख सकेंगे कि जो यह पहली पंक्ती है यहां पे मैं आपको करके दिखाऊंगी कि इसमें दो तगन होगे और एक जगन होगा दो गुरु होगे तो सबसे पहले हम यह करके देख लेते हैं तो यहां पे आपको मात्राओं की जो साइन है बोदी नहीं है तो जहां पे मैं सबसे पहले बोदी लेती हूँ आप देख रहे होगे यहां पे आप तीन-तीन का यह बना लें ताकि आपको अच्छे से पता चल सके कि देखिए जो तगन का साइन था वो यह था पहले हमारे पास कितने तगन आ गए दो हमारे पास तगन आ गए उसके बाद एक हमारे पास जगन है और दो हमारे पास गुरू है ठीक है तो आप इससे भी ये पता लगा सकते है कि जो इंद्रवरजाशन्द है इसमें दो तगन होते हैं एक जगन होता है और दो गुरू होते हैं तो उमीद है कि आपको इसकी परिभाशन और इसकी जो पहली वालियनी उधरन आपको बताई ये वो समझ में आ गई होगी और आपको तगन जगन और गुरू के जो साइन है वो भी समझ में आ गई होगी तो अब हम कर लेते हैं इसकी दूसरी उधरन दूसरी जो उधरन है वो हमारे पास है दुआरे तिहारे दुख्या पुकारे संताप सारे हरलो हमारे जोली उनहारी भरते उधारी कल्यान कारी शिव दुख हारी इसमें भी आपको पहले इसके वर्नों की करना कर लेनी है और उसके बाद आप इसकी पंक्तियों में ये चीज़ देख सकेंगे दो तगन, एक जगन और दो कुरो तो इसमें सबसे पहले हम इसकी पंक्तियों की करना कर लेते हैं वर्नों की कर लेते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आट, नो, दस, ग्यार है। इसमें भी आप पंक्तियों की सोरी वर्नों की गन्ना करके देख सकते हैं कि इसकी ग्यारे ग्यारे वर्न है प्रतेक पंक्ति में। इसके बाद जो हमारे पास next example है हम उसको देख देते हैं हारो ना भागो, नितकोशिशे हूं, बाधा मिले जो कर पार लेंगे, मांगो हम सहारा, मत भाग्या सेरे, नोका ना चाहे, मज़धार लेंगे इसमें भी आपको वर्नों की करना करनी है, उसके बाद आप जर्म तगन करना चाहें तो वो भी देख सकते हैं तो इसमें भी क्या है, कि एक, दो, तीन, चार, पांची, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार है इसमें आप देख सकते हैं कि प्रतेक में आपको ग्यारह, ग्यारह, मत्राएं मिल रही है अगर मैं इसमें आपको जगन तगन के बारे में बताऊं तो भी आप देख सकेंगे कि ये जो इक्जामपल है, वो हमारे इंद्रवरजा शंद की ही है तो इसमें सबसे पहले हम कर लीते हैं हारो को दो मात्राएं हैं और न अकेला है इस वजह से हमने क्या किया है, यहाँ पर ये वल्ला साइन दिया है और यहाँ पर रंडी दिया है इसके बाद हमने यही चीज फोलो करनी है सभी में तो यहाँ पर भी आप देख रही होंगे यहाँ पर यह हमारा पहला तगन है यह दोस्रा है यह जगन है और यह हमारे पास कितने हैं दो गुरू है अगर मैं इस पर करूं तो भी आप देख पाएंगे तो आप देख पा रही होंगे कि यहाँ पर भी पहले तगन है फिर से तगन है फिर से जगन है और फिर से गुरू है तो ऐसे ही आप देख रही होंगे कि जो परिभाशा में बता रहा था इसमें दो तगन होने चाहिए एक जगन होना चाहिए और दो इसमें गुरू होने च आप दूसरी जो दो रहती पंक्तियां हैं उन पर भी करके देख सकते हैं आपको बिल्कुल स्रीम यह ऐसी जो चीज है वो सभी पर मिलेगी तो उमीद है कि आपको मेरी आज की यह वाली वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइ